कि आपको बात बताऊं वह यह के दिन भर जो आपका समय निकलता है उस दिन भर में आप किस तरह के अने के रूपों में नजर आते हैं कर ना वह भी फॉन पर अग्दम जब किसी का पॉन आते तो आपका एक जो एक तो रूप है वो कर दाएं मैं आपको बताता हूं है अगर आपके पास फून आया जैसे की मम्मी का तो रेक्शन केसा होगा हाँ हलो हाँ मम्मी हाँ हाँ मम्मी हाँ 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 मम्मी जी जी मम्मी हाँ मम्मी खाना खाले मम्मी हाँ पानी पीले था मम्मी जी मम्मी जी मम्मी सब बड़िया मम्मी सब ठीक हम अच्छे सौंग जी मम्मी मम्मी और यही फोन अगर किसी लड़की का जा तुरी एशन हलो हां क्या हाल है आपके बढ़ियां कैसी है आप अच्छा जी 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 ज बेगा था वोत भूत हीस एचला कुअ कि मैंने कभी देखा नहीं मैंने जिन्द किम पहली बार बिसाद देका और मुछे लगा कि चाएद सूहरuse ऑनोर बहुत ही शांदार अन बिलेवल जबर्धस माने कभी सोचत मिन था वाक्ए में बहुत Lakसा घ्ला JIM बहुत इस जा और िर जो दूसरा मोड जो है वो बोड बड़ा खतरना गए जैसे की आपके बोस का फोन है तब आपका रियक्शन कैसा हुआ जी सर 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 जी सर सर अब कर लो आज सर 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 यह मेचर जो है आपके अंदर जो आता है है एक अलग नेचर होता है अब सुच रहूंगे यह सब करके में क्यों दिखा रहा हूं वह इसलिए कि हमारा जो हुमन नेचर है वो दिन भर जो परीवर्तन आता है वो किस तरह से होता है एक मा के लिए लग एक लड़की के लिए लग और एक कोई दोस्त जिसका फोन कभी भूले बिश्रे आ जाता है तो किस तरह सोता है हाँ भाई हाँ हाँ क्या आले भाई बढ़िया अरे वाह और क्या अरे वाह और सब ठीक है सब बढ़िया है चलो मिलते हैं फिर ना चलो चलो ओके ओके बाए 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 अ हाँ खत्व कर दोस्तों से मिलना कम होगा कम मिले थे पता ही नहीं मिलते हैं और सब ठीक है सब बढ़िया है ठीक है बाई मिलते हैं है ठीक है घर आना बस हम इस तरफ इस तरह अब जो दोस्ती का जो रूप है वो बहुत बदल चुका है बहुत कम ऐसा हुआ है जब मिलते हैं, बात चीत होती हैं, हसी मजाग होती है स्कूल की दोस्ती, कॉलेज की दोस्ती और आफिस की दोस्ती कई माइनों में अलग हैं स्कूल की दोस्ती कह तूँ, कह एं कह दो कह कर रहा हैं भी तला से कॉलेज की दोस्ती। दिफ्रेंट वार आई सब बढ़ вкус है, रहे ज边 मिलेगी निया आई रहे बाध बढ़ गलिया है प्रोफेशनल दोस्ती प्रोफेशनल दोस्ती बहुत अलग टाई क्यों थे ओफिस में यह बाहर कोई मिला तो और कैसे हैं आप बढ़िया आया अरे बहुत दिनों के मिलें नहीं आपसे काफी टाय हो गया जी जी चलो मिलते हैं फिर है ना ओके बाई प्रोफेशनल दोस्ती जो है वह सबसे ज़्यादा होती आ रही है उसके पीछे रीजन ही है कि अब हर कोई जो है वह यह देख के दोस्ती करता है आपसे किया हो किस जगे हो किस पत पर हो किस अंस्तान में हो तो दोस्ती एस तरा की हो गी कि दोस्ती बजाई है और मैं जानता हूं है वो मेरे दोस्त क अच्छ अधा जो मिलें था ना ने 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 रहे फेस्थबूप के दोस्त हो अगर आपको कोई अच्छा पद ए को यह बड़े आप अधिकारी थे तो आपका पेस्थ पर आरे करते बज़ें सेर कैसे यह ऐसे हैं वाइट बढ़ी आप ये उस given वेसा हो गया है मतलब का कि इसमें है मतलब के लिए होती है रोफेंरस्णरिश में हया दोस्ति हुई जिसलिहां से दोस्ति करी उसमे पर मतलब निकलते हैं बाच्चित होती हैं विवार बनता है विवार बिंगड़ जाते बनाना काम इसने क्या उसने क्या इसने क्या इसने क्या नहीं क्या क्यों क्या यह सारी चीजे हैं इन से जब मैं नहीं जाना चाहता लेकिन एक माहौल है जो दोस्ती का वो मुझे इस लगता है कि एक गली महले में रहने से या कहीं स्कूल में जो ऐसे दोस्त थे वाके में जो आपकी बहुत जादा क्यार बहुत जादा वो आपके लिए मतलब और वो लोग अगर मिल जाए पर उसमें आप ये मत देखे हैं कि वो चाहे गरीब हो चाहे वो अमीर हो ये सब चीज कभी उस तरह माइन ने देती है क्योंकि वो जो दोस्त होता उसे दोस्ते लगता ही क्योंकि अभी तो ठीक है किस से नहीं दोस्ती होती तो पहले उसका वंगला देख लेती है उसके पास जो काहर है वो देखते हैं तो ऐसा लगता है कि हाँ ये दोस्त जो है अपने को लगया किसी को बताना है कि हाँ मेरा दोस्त है पर यह चीज मुझे इसा लगता है कि सही नहीं है दोस्ती जो है वो अगर आप किसी गरीब से भी करोगे या बहुत आप बहुत ज़ाद अच्छा पैसे वाने है या वो बहुत छोटा है तो आप उसमें यह मैं सोचे है कि यह जो है यह आपके पैसे के लिए ही जो है हाग कैसे कंदर कृस्तना लालश नहीं होता है कर दो मतलब के लिए हैं तstad हरो क्षर डोस्ती है उसको सिर्फ एच्रुरे नहीं काफी है कि हाप उसके दोस्तों कर दोस्ते अदा नहीं नहीं दिमाग लगा था वो दिमाग लगाने लिए लिए बहुत सार्य टुरंक दोस्ति करके और निप्टारा करते हैं, पता भी चलता है समय जो है बहुत चेंज चुका है मतलब के दुनिया, मतलब के दोस्ति मतलब का पैसा, मतलब का प्यार सब कुछ यही है यह हमें चेंज करना होगा कि वो हमारे लिए कितना चेंज होता है बदलाव हमें लाना है तभी बदलाव आएगा हमस्काद